हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस उन्नादी कम्पेटिशन क्लासिस के यूटूब चैनल में और देखिए आज के इस वीडियो में आप बात करेंगे अचानक से बहमनी राज्जी कहां से आ गया जी हां यह कहीं से नहीं आया यह वहां से आया जहां स मैं आपसे इस बुक का स्कैन पीडियाफ मांगा था कोई स्टुडेंट हमको सेंड करें तो उसी बीच में कुछ दुरान में कुछ पेजी स्किप हो गए यह मैंने खुद स्कैन करना फिर उसके बाद से स्टार्ट कर दिया क्योंकि आप शायद बहुत बिजी थे आप सपोर इस बीच है जो इसकी बुआ था तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपने यह वीडियो देखिए मोहमद बिन तुगलक के सासनकाल में तेरा सो सिंतारीस एसवी में हसन गंगु ने बहमनी राज्ये की स्थापना की अब यहां से एक्जाम में एक कोश्चन ये बनता है कि बहमनी राज्ये के सिंस्थापक कौन है तो आपको याद अखना है वो है आपका हसन गंगु इस थापना कब हुई थी तो ये स्टेट PCS के एक्जाम में GS पेपर 1 के लिए important है वहां पर आपको words पूछ सकता है लेकिन SSC या अधर कोई भी competitive exam होता है वहां पर आपसे पूछ बहमनी राज्ये का सिंस्थापक कौन है बहमनी राज्ये के नीव किस ने रखी तो ये आप याद अखना इसका नाम है हसन गंगु अब देखिए वह कौन था थोड़ा सा पढ़ लेते हैं वह अलावदीन हसन बहमन सा के नाम से सिंगासन पर बैठा तो देखिए एक्जाम म या तो आपको अप्शन दे सकता है हसन गंगु या फिर आपको एक्जाम में अप्शन दे सकता है अलावदीन हसन बहमन सा अब देखिए इसने अपनी राजधानी किसको बनाया था तो राजधानी बनाया था गुल बरगा को और इसकी राजभासा क्या थी मराठी ये कोश् स्टेट PCS उत्राखन PCS में एक दो बार पूछा गया है मराठी भासा तो आप इसको ध्यान लखना अब देखिए इसने अपने समराज्य को चार परांतों में गुलबरगा दोलताबाद बरार एवं बीदर में बाटा और इसकी जो डैथ होई थी इसकी डैथ होई थी 11 फरवर 1358 को अब देखिए अलावदिन हसन के पश्चात मतलब उसके बाद उसका जो पुत्र था मुहमद शा पर्थम सुल्तान बना और इसके सासनकाल में ही सबसे पहली बार बारुद का परियोग करा गया था बुक्का के विरोध ठीक है बुक्का के अगेंस विरोध होकर के पहल पहली बार बारुद का परियोग करा गया था किसके सासनकाल में मुहमद सा पर्थम सुल्तान के सासनकाल में सबसे पहली बार बारुद का परियोग करा गया था अब देखिए भीमा नदी के तट पर फिरोज सा की स्थापना किसने करी थी तो वो करी थी ताज उदीन पर्थम ने अपनी राज़ानी गुलबर्गा से हटाकर बीदर में इस्थापित करा तो किस सासक ने किस राजा ने गुलबर्गा से हटाकर अपनी राज़ानी बीदर को बनाया तो ये नाम आप याद रखना इसका नाम था क्या था सिहाबुदीन एहमाद और इसने बीदर का नया नाम मुहम्मदाबाद रखा बीदर का नया नाम किसने रखा कोशन दखर आप से यह पुछेगा तो नाम याद रखना इसका है अब हम बात करते हैं मुहम्मद थर्ड के सासनकाल में वाजा जहां की उपादी से मुहम्मद गवा को पर्धान मंत्री नियुक किया गया और देखिए यह बह्मनी वंस के संसापत के बारे में आप ध्यान से पढ़ लेना इसको फिरा आप याद रखिएगा पहला पॉइंट है बस यही आप से एक्जामें पूस्ता है फिर आप बात करते हैं आपसे की जो तो पॉइंट हाइलाइट है केवल उसके बारे में मैं डिसकस करता हूँ अपनी पूरी बुख में जितने भी वीडियो होते हैं आपको अच्छे से पता होगा अब मैं बात करता हूँ फिर अगला जो पॉइंट है वह आपका बैमनी समराज्ये के चारो प्रांत के प्रांत पती उसके विरूद विसेश से जाने जाते हैं एक है आपका दौलताबाद का तरफदार सेकिंड है आपका बरार का तरफदार थर्ड है आपका बीदर का तरफदार और फोर्थ है आपका गुरबरगा का तरफदार बहुत ही rare chances इसके पूछने का बस आप याद अखना कि कितने भागुने इसको divide करा गया था बह्मानी समज्जे को तो ये करा गया था चार प्रांतों में फिर हम बात करते हैं कलीम उल्ला जी हाँ यूसूफ आदिल शाह, स्थापना वर्स 1489 वीजबूर राजी की स्थापना किस ने करी थी, संस्थापक कौन था तो ये नाम आपको याद रखना और ये किस वन से संबंद है, तो ये रखता है संबंदी अपना आदिल शाही वन से अगला पॉइंट है आपका, ब्रार के बारे में ब्रार का संस्थापक जो था, वो था फत्य उल्ला, इमाद शाह, स्थापना वर्साइस का 490 वीजबूर का संस्थापक था, अमिर अली बरीद और स्थापना वर्साइस का 1526 फिर हम बात करते हैं, वजीर अस्थाप, वजीर अस्थाप, क्या था एक चुरी, यह था आपका विदेश नीती एवं दर्बार संबंदी कारियों का निस्पादन कौन करता था, एक्जाम में आपसे यह कोशन पूछेगा, चार आप्शन देगा आपको वहाँ पर, वहाँ तो इसका काम था, धर्म तथा दान विभाग का यह अध्यक्ष होता था, बहुत इंपर्ट कोशन से, मोश्ट एमपी कोशन से, इसको आप पर्मनेंट मार्कर से किसी बुक में लिख लिए अपने साइड में, या बुक में अगर आप हालेट कर रहे हैं, तो बहुत अच्छ अब हम बात करते हैं, थर्डे नंबर पॉइंट है हमारा सुटंत्र प्रांतिय राज्या, जोनपुर की इस्तापना किसने करी थी, तो यह करी थी, फिरोशात तुगलक नहीं और जोनपुर में सुटंत्र सरकी राजवन्स की स्तापना करी थी, मलीक सरवर नहीं, इसके सब्सक्राइब बने मच менее 10 आपका 18 मंदिर और जाम मस्जिद के निर्मान कब हुआ था तो यह हुआ था 1470 में 1470 एस्वी में और सुल्तान कौन था वो था सरकी सुल्तान इब्राहिम शाह देखिए यहां पर सौरी यह आपका हुसैन शाह यह आप याद दखना ठीक है फिर हम बात करते हैं आपसे कस्मीर के बारे में सुहा देव नामा की हिंदू ने 1301 एस्वी में कस्मीर में हिंदू राज्ये की स्थापना रखी या स्थापना की Most important questions है केवल और केवल state PCS GS paper 1 वाले student के लिए ये questions कभी भी किसी भी exam में नहीं पूछा गया है लेकिन state PCS के exam में ये आपसे पूछा गया है डिरेक्ट यहाँ पर आया आपका words exam में फिर हम बात करते हैं इसने अपनी राजधानी इंद्र कोर्ट में स्थापित करा सुल्टान सिकंदर को बुद्ध सिकन कहा गया और 1420 इसमी में जैन उल आबदीन सिंगासन पर बैठा इसकी धार्मिक सही शूरता के कारण इसे क्या बोलते हैं कस्मीर का अकबर किसको बोलते हैं यह questions आपने damn sure अपने exam में कहिना कहीं देखा होगा यह questions बहुत important है अगर आपने real exam दिया है mock test कोई भी अगर solve करके देखा है चाहे offline या फिर online वहाँ पर यह questions आपने जरूर देखा होगा तो आप यह नाम पूरा याद रखना ध्यान से आगे हम बात करते हैं बंगाल क्यों बढ़ते हैं बंगाल मतलब एक तियारूदीन मुहमद बिन बक्तियार खिलजी ने बंगाल को दिल्ली सल्सनत में मिलाया और गयासुदीन तुगलक ने बंगाल को तीन भागों में डिवाइट करा लखनोती, सुनार गाव तथा सत गाव और important है आपका सत गाव कहाँ पढ़ता है ये पढ़ता है दचिन बंगाल में और लखनोती है आपका उत्तर बंगाल में तो दोनों ही सिच्वेशन क्या है कहाँ पर ये इस्तित है ये आपको ध्यान रखना है फिर हम बात करते हैं आपसे डिर्ट बात करूँगा मैं आपसे माला धर बसू माला धर बसू ने अलावदिन के सासनकाल में स्रीकिशन विजय की रचना कर गुड राज खान की उपादी धान करी इनके बेटे को सत्य राज खान की उपादी से नवाजा गया है और मालवा दिलावर खाने 1401 इसमी में मालवा को 77 गोसित करा और दिलावर के पुत्र थे अलब खान हुशंग सा की उपादी धान कर 1405 इसमी में मालवा का सासक बना इसने राज धाने को धारा से मांडू में इस्थानंत्रित करा और मालवा में खिलजी बंस का संस्तापक कौन था जी हाँ खिल्जी वे इसका सिंस्ताफक जो था मालवा में वो था आपका मुहम्मद शाः जहां लखना क्या है ये ये आपका मुहम्मद शाः फिर हम बात करते हैं आप से मांडू के किले का निर्मान कराया था हुशंग सा ने उसके बाएद कुşक महल के बारे में कुषक महल को मحمد खिलजी ने फतेहबाद नामक इस्थान पर बनवाया गुज्राइग गुज्राइग का परमुक साथ था आपका एहमज्जाइब फिराय आपका महमुद शाथ पिराय आपका बहदुर शाथ एहमस्ता ने असावल के निकट सावर मतिन अदी के किनारे एहमदाबाद नामक नगर की सापना करी उसको बसाया गुजरात का सबसे पर्सिद सासक कौन राय वो राय आपका महमूद बेगडा यादखना महमूद बेगडा और मेवाड अलावदिन खिलजी ने 1303 इस्वी में मेवाड के गुही लोत राजवन्स के सासक रतना सिंग को प्राजित कर मेवाड को दिल्ली सत्रत में मिला लिया और राणा कुमबा ने 1448 इस्वी में चित्तोड में एक विजय इस्थंद की स्थापना करी तो वो था राणा कुमबा खानवा का युद कब हुआ था यह हुआ था 1527 में राणा सांगा एबं बावर के बीच में हुआ जिसमें बावर विजय रहा याद अखना कुछ रिवाल्ट होते हैं इस्टेंडर रिवाल्ट आपको पता होने चाहिए यसे पानी पत का युद कब हुआ था फर्स्ट वर्ड वार सेकिंड वर्ड वार हल्दी घाटी तो यह सबी वार आपको टिप्स पर याद होने चाहिए इसके लिए आपको प्रैक्तिस करने आपका एक्जाम बहुत जल्द है तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि इस बुक के स्टेंडर जो भी वाल्ट जो भी रिवाल्ट हुए जो भी विद्रो युद्ध यो भी हुए वह आप याद कर ले ना बुक को ओपन करके अब हम बात करते हैं फिलाल मेवार की राजधानी चित्वडगर थी जहांगीर ने मिवार को मुगल समराजे में मिला लिया देखिए अगला जो है आपका खान देश तुगलक वंस के पतन के समय फिरोज सा तुगलक के सुवेदार मलिक एहमद राजा फारुकी ने नरमदा एवं तापती नदियों के बीश तेरा सो बैसी इ कि सुफी अंदरों आपने स्क्रिप करवा दिया क्या उसमें कुछ इंपरेंट नहीं है उसमें इंपरेंट था बट रिकॉर्डिंग करने का टाइम मुझे नहीं मिल पाया था अब देखिए सुफी अंदरों बहुत इंपरेंट टॉपिक है यह मैं मनता हूं और एक्जाम म में निवास करते थे उन्हें कैते थे खान कहा या फिर मट शूफियों के धर्म संग बागख़ास सारा और बेसारा में विभाजित थे कुछ अब मीं अगला प्वाशाए कि भारत में चिस्ती इवं सुहरा वर्दी सिलसिले की जड़ें काफी गहरी थी और क्वाजा महुनिदीन चिस्ती ने भारत में चिस्ती सिलसिला की सुरुवात करी और चिस्ती सिलसिला का मुक्य केंदर अजमेर था क्या था अजमेर और देखिए उसके बाद में बाबा फरीद की रचना गुरु गरंद साहिब में सामिल है तो गुरु गरंद जो साहिब है उसमें किसकी रचना सामिल है एक्जाम में कोशन से यह पुछेगा आपसे तो वो है आपका बाबा फरीद बाबा फरीद के दो महत्मों सिस्य थे उनके नाम थे एक 1440 इसमे में दच्छिन भारत के चेतरों में चिस्ती संप्रदाई की सुरुवात की और दूलताबाद को मुख्य केंद्र बनाया सूफियों के सुहरावर्दी धरम संग या सिलसिला की स्थापना सेख सिहाबुदीन उमर सुहरावर्दी ने की बस ये नाम अब याद लखना इसके बाद इन्होंने सिंद एवं मुल्तान को मुख्य केंद्र बनाया सेख अब्दुल्ला सतारी ने सतारी सिलसिले की स्थापना करी इसका मुख्य केंद्र क्या था बिहार क्या था बिहार और कादरी धर्मसंग या सिल्सिले की स्थापना स्यद अबूल कादिर उल जिलानी ने बगदाद में करी और भारत में सिल्सिले के परवर्त कौन थोर का नाम बदाई और का नाम था मौम्मद गौस अब देखिए सेग एहमद सिरहंदी को था अब थोरत पढ़ लेते हैं सुझे यहां पर इस टॉपिक को यहीं से पढ़ते हैं ठीक है देखे नक्स बंदी धर्मसंग या सिल्सिला के स्थापना क्वाजी उबेदुला ने की थी भारत में इस सिल्सिले की स्थापना क्वाजी बकी बिलहाने की और भारत में इसके व्यापक पढ़चार का स्रै जो जाता है वो जाता है बकी बिलहा के सिस्य अगबर के समकालीन थे इनका नाम था सेख एहमद सिरहंदी अब हम बात करते हैं भक्ति आंदुरन के बारे में तो देखिए भक्ति आंदुरन को दच्छिन भार में कौन लाया इसका स्रै किसको जाता है एक्जाम में आपसे यह पुछता है तो वह आपके रामानंद कौन रामानंद और बंगाल में कृष्ण भक्ति की प्रारविक परतिवपादकों में विद्या पती ठाकुर और चंडी दास थे उसके बाद हम बात करते हैं दच्छिन में वाहिश लम संतो द्वारा स्थापित चाहर मत ओम कौन से हैं एक है आपका सिरी संप्रदाए ब्रमा संप्रदाए आपध संप्रदाए इसको अगर मैं complete highlight करता हूं तो गलत नहीं रहे गांगी कि इन्होंने राम को अपना अराध्य माना और बात करें इनके जनम किनका जनम हुआ था एक हजार सत्रह इस्वी में और मदरास के निकट पैरंबुर नामकिस्थान पर हुआ 1137 इस्वी में इनकी डैथ हो गई और रामानूज ने विदान्त में पर्सिक्षन अपने गुरू कांची पूरम के यादफ परकास से प्राप्त किया रामानंद का जनम हुआ था 1299 इस्वी में परियाग में हुआ था बस ठीक है आपको जनम याद अखना है और इनका रामानंद का जनम कहां पर हुआ था परियाग में हुआ था ये चीज़ आपको याद अखने है फिर हम बात करते हैं कबीर के बारे में कबीर का जनम हुआ था 1440 में और थोड़ा सा डीटेल में हम इसके पढ़ना चाहेंगे कि काफी परियन परसनलिटी है और फेमस परसनलिटी है अब देखिए जनम के बारे में थोड़ा सा इसमें मकबेद है क्या हुआ था देखिए वारा हनसी में एक विद्वा ब्रामणी क के गर्ब से इनका जनम हुआ था लोग का मानना यही है लोग लज्जा के भैसे उसने नवजा सिसु को नदी में बारा हनसी में लहर तारा के पास एक तलाब के समयप में छोड़ दिया वहां पे जुलहा आए दो हस्बेंड वाइब उन्हें देखा कि छोटा बच्चा यहा कि अब दो दी नाम में मैक्सिमम कबीर की माता का नाम थोसा है तो वहां पर उप्चिन में देगा आपको नीमा क्यूंकि जो तलाब के तड़ पर कभीर को छोड़के गई थी अलपाईयू में नवजा सिसुकको छोड़के गई ती तो मा का नाम तो वी मेंश्र होता ही नही है तो कॉमन सी बात है अब नीमा ही फेमस रहेगा यहां पर और इस बालक का नाम कभी रखा गया कुछ कि यह क्याते जुलाहा थे अब हम बात करते हैं कभीर दास की डैथ हुई थी 1510 में मगहर में और नोर कभीर सुल्तान सिकंदर लोदी के समकालिन था बहुत इंपारेंट टॉपिक है यह वाला ठीक है यह आप एक काम करना बुक में इसको अलेक्ट कर लो फड़ाफ़ड यह बुक अगर आपने नहीं लिए तो फड़ाफ़ड जाके मार्केट से बुक को पर्चेस कर लो देखिए कुछ बच्चों को शायद यह भी लगता है कि में बुक पर्चेस कर लो पर्चेस कर लो बहुत फोकस करता हूं जी हां मैं इसलिए फोकस करता हूं आपकी दुकान ना पासे हो मार्केट में उससे मेरी कमिशन सैड है खुझ है बच्चों कि मुझे कुछ बच्चों के इसे कमेंड आते हैं कि सब्सक्राइब करने का मेरा में रिजन है कि आप अगर खुद हैलेट करते हैं मेरे वीडियो को वाच करते तो याद करने की शम्ता आपकी बढ़ जाती है आपको एक लाएं अच्छे से याद होती है मेरा मेर मोटो यह हिए अगर लगता कि बिना आपको बुक उठाए बिना पेपर उठाए बिना लॉट बना आपका सेलेक्शन हो जाएगा तो अच्छी बात है हो जाएं को दिक्कत निया फिर तो बस टार्गेड ही है कि अगर आप त्यारी कर रहे हैं तो थोड़ा बद तो तो वाला टाइमभ चला गया है तो समझधार को एटक्रानिश यह गौंट कि है कि किlles सम्कालिन था यहार और बाफ की नदी थी जहां पर कौन से तलाब था तलाब का नाम क्या था लेहड़तारा ठीक है तो यह सब आपको एक बार में सुनके याद हो जाता है तो बहुत अच्छे बात है आपका आई के लेवल बहुत ही हाई है तो अपका सेलक्शन हो जाएगा अगर आप बहुत जल्दी भूल तो सेलक्शन होगा या नहीं होगा वो तो राम जाने या फिर आप जाने तो फिलाल प्लीज मैं आप बच्चों को डांडता हूं तो मैं आपके भली के डांड रहा हूं बाकि आपकी श्रद्धा देखिए गुरु नानक का जनम हुआ था 1469 में और आ विभाजीत पंजाब के तलबंडी नामक इस्थान भी हुआ था बस जनम का वर्स आप याद रखेगा और उसके बाद में इनकी माता का नाम था तरप्ता देवी और पिता का नाम था कालू राम अब देखिए नानक जो थे सूफी संथ बाबा फरीद से प्रभावित हुए बहुत अच्छा कोश इनका जनम 1486 इस्थी में हुआ था नवदीप में और इन्होंने गोसाई संकी स्थापना करी गोसाई संकी संसा पर कौन थे उनका नाम बताए तो नाम था आपका शेतन्य स्थामे अब देखिए और साथ ही संकीरतन प्रथा को जनम दिया इनके दार्षनिक सिधान्त को और चिंतिय भेदा भेदभाव के नाम से जाना जाता है फिरम बात करते हैं स्री मद वल्लाभजाचारिय इनका जनम हुआ था 1479 में इन्होंने गंगा यमना संगम के समेब औरल नामक इस्थान पर अपना निवास इस्थान बनाया गोस्वामी तुल्शीदास जनम उत्तरपरदेश के बानजिले में राजपूर गाव में कब 1532 में इन्होंने रामचरित मानस की स्थापना करी और इनकी मिर्त्य हुई थी 1623 इस्थी में 1623 इस्थी में इस्थी में मेड़ता जिले के खुद्वी ग्राम में और इनकी डैथ हुई थी 1546 इस्थी में अब हम बात करते हैं रिदास के बारे में रिदास की केमल माता का नाम बहुत जरूरी है आपको पता वरना चीए माता ता नाम था इनका घुर बिनिया इन्होंने रायदासी बहुत ना किसने करी थी याद असना इनका फिरिमस बात करते हैं DÁDU DHAAL ये कबीर के अनुबाद थे जर्म हुआ था 1544 में कहां पर रूता एहंУधा बाद मैं वर्स जर्म किस इस्थान पर हुआ था और हूँ तो वह था जरू एहं इंका पूस्ता का शिलना करी इनक शरू 603 ECV में याद अखना डैत कभी थी इनकी 603 ECV में संकरदेव इन्हों ने भक्ति आंदुलन का प्रचार प्रसार असम में किया ये चैतन्य के समकालीन थे संकरदेव किसके समकालीन थे तो ये थे चैतन्य के समकालीन तो बच्चो आज के इस वीडियो में बस के वल इतना है आप से कहना चाहूंगा कि इस वीडियो को आप फेस्बुक के माद्यम से वर्टसप के माद्यम से जितना शेयर कर सकते हैं वो इतना शेयर प्लीज जरू करिए ठीक है अब अगली बुक में कौन सी स्टार करने जा रहा रहा हूं लेकिन यूपी की रुसेंड बुक स्टार हो चुकी है काफी वीडियो अब उसके बनेंगे अब बनेंगे मद्य परदेस के वीडियो जी हां दोनों के वीडियो पैरलल मैं चलाते रहूंगा वीडिया फुद स्कैन करूंगा या किसी से पेइमेंट से बाहर से स्क करवा हूंगा वो मेरी हैड़क है ठीक है बस थोड़ा सा पेशन बनाकर रखिए और नोट्स बनाईए कंप्लीट्डी और टागेट सेट कर लेजी कि इस वर्स के एंड तक आपको अपना सेलेक्शन किसी भी कीमत में लेना है करो या मरो वाला हिसाब होना चाहिए ठीक है ए एक चरप्राहट से अपने अंदर होनी चाहिए एक्जाम से पहले की हाँ तेयारी करनी है अच्छे से पढ़ना है यह सब बते मैं आपको काफी हद तक काफी वीडियो में बोल चुका हूं इसी के साथ मैं लेता हूं आपसे अलविदा मिलता हूं जल्द एक नए वीडियो क के साथ में बाइ बाइ टेक केर एंड अल दा बेस्ट